आज की इस वीडियो में हम लोग Geometric Progressions में Geometric Mean के बारे में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि अगर हमारे पास कोई दो पॉजिटिव नंबर है तो उन दोनों पॉजिटिव नंबर के बीच में एक Geometric Mean को कैसे निकालते हैं। साथ ही साथ हम लोग इस वीडियो में इसको भी जानने वाले हैं कि अगर हमारे पास कोई दो डिफरेंट पॉजिटिव नंबर है तो उसके बीच में हम एन Geometric Means को कैसे निकाल सकते हैं। इन सबको हम लोग विथ फार्मूला डेरिवेशन के साथ देखने वाले हैं। तो आइए इसमें ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Geometric Mean के बारे में। Geometric Mean यानी इसको हम लोग शॉर्ट में जो है जीएम बोल सकते हैं, जीएम यानी Geometric Mean. अब यहाँ पे Geometric Mean के लिए सबसे पहले हम इसमें सपोज क्या करते हैं कि हमारे पास कोई दो नंबर है और दोनों नंबर पॉजिटिव है, तो लिखेंगे यहाँ से suppose A and B are any two positive numbers, यानी हमारे पास ए और बी कोई दो पॉजिटिव नंबर है। अब इसमें सपोज क्या करते हैं, लिखते हैं अल्सो सपोज, फिर से मानते हैं कि A comma capital G comma B are in GP. एकदम ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले हम इसमें क्या माने हैं कि हमारे पास ए और बी कोई दो पॉजिटिव नंबर्स है। इसके बाद हम सपोज किए कि A comma G comma B are in GP. आपको पता होगा कि कोई भी दो रियल नंबर है तो उसके बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर होता है। तो वैसे ही ए और बी कोई दो पॉजिटिव नंबर है तो उसके बीच में एक नंबर तो ले ही सकते हैं। तो उसके बीच में एक नंबर हम क्या ले लिए, कैपिटल जी ले लिए। अब ऐसा ले करके चल रहा है कि तीनों जो है किस में है, जीपी में है। अब जब जीपी में है तो आपको पता होगा कि जब भी नंबर आपका जीपी में होता है तो उसके बाद कॉमन रेशियो क्या हो जाता है, सेम हो जाता है। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे कि देयरफॉर, या फिर यहाँ पे जो कैपिटल जी दिख रहा है ना, लिखेंगे यहाँ से वेयर कैपिटल जी जो है ये किसको इंडिकेट कर रहा है, तो Geometric Mean को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ से लिखेंगे since A comma G comma B are in GP, यानी किसमें है, जीपी में है। तो जब जीपी में है तो जाहिर सी बात है कि इसका कॉमन रेशियो सेम होगा। तो first term, second term, third term. तो इसमें करेंगे क्या कि सेकेंड टर्म को अगर हम डिवाइड कर देते हैं फर्स्ट टर्म से, फिर थर्ड टर्म को डिवाइड कर देते हैं सेकेंड टर्म से, ये भी कॉमन रेशियो को इंडिकेट करता है और ये भी कॉमन रेशियो को इंडिकेट करता है। दोनों कॉमन रेशियो क्या होगा, सेम होगा। कारण है कि किसमें है, तो जीपी में है। अब इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो जी से जी में मल्टीप्लाई होगा तो जी स्क्वायर हो जाएगा, और इधर ए से बी में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा। तो हमको तो जी का वैल्यू चाहिए ना, तो जी इक्वल टू यहाँ से लिखा जा सकता है square root of A B, square root of A B. और ध्यान रखना है कि यहाँ square root of A B से जो भी वैल्यू हम लोग बाहर निकालेंगे ये सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिएगा स्टार्टिंग में दिया हुआ कि ए और बी दोनों कैसा नंबर है, तो पॉजिटिव नंबर है। हम चाहें अगर मान लेते हैं ए और बी दोनों को निगेटिव कर देते हैं तो भी हमारा प्रोडक्ट जो है क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन दिक्कत क्या होगा कि अगर मान लेते हैं ए निगेटिव है, बी निगेटिव है, दोनों का प्रोडक्ट पॉजिटिव हो गया, तो स्क्वायर रूट से बाहर पॉजिटिव अगर हम लेते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि दो निगेटिव नंबर के बीच में पॉजिटिव नंबर नहीं होता है, इसलिए ऐसा काम नहीं कर सकते हैं।
अगर इन दोनों में किसी एक को पॉजिटिव किसी एक को निगेटिव कर देते हैं तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि रूट के अंदर का जो नंबर होगा वो आपका निगेटिव हो जाएगा, यानी वैल्यू इमेजिनरी में कन्वर्ट हो जाता है। इसी कारण से अगर हम जीरो कर देते हैं तब तो समझिए कि रूट के अंदर जीरो हो जाएगा, तो जीरो और जीरो के बीच में कहाँ कुछ मिलने वाला है। इसी कारण से यहाँ लिखा गया कि ए और बी दोनों कैसा नंबर होना चाहिए, तो पॉजिटिव नंबर होना चाहिए। तो ध्यान रखना है कि अगर ए और बी कोई दो पॉजिटिव नंबर है और उन दोनों के बीच में एक हमको Geometric Mean बताना है, तो सीधे क्या करना है कि स्क्वायर रूट के अंदर दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, वैल्यू पॉजिटिव में लिखना है, वही हमारा Geometric Mean का काम करेगा। जैसे कि एग्जांपल आपको इसमें हम देते हैं, ध्यान से देखिएगा, लिख रहे हैं यहाँ से ए Geometric Mean बिटवीन, एक Geometric Mean हमको बताना है फोर एंड सिक्सटीन के बीच में, तो इसमें करेंगे क्या कि स्क्वायर रूट के अंदर दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर इंटू सिक्सटीन, तो मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो कितना जाएगा सिक्सटी फोर, तो बाहर वैल्यू कितना निकलेगा एट, यानी इन दोनों के बीच में एक Geometric Mean हमको क्या मिल गया, एट मिल गया। मान लेते हैं यहाँ से हमको लिखना है a geometric mean between three and twenty seven, तो हम क्या करेंगे स्क्वायर रूट के अंदर थ्री और ट्वेंटी सेवन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो स्क्वायर रूट ऑफ एटी वन यानी बाहर क्या निकलेगा नाइन, तो ये हमारा एक Geometric Mean हो गया। तो एक Geometric Mean निकालने के लिए कोई झंझट नहीं है, सीधे स्क्वायर रूट के अंदर दोनों नंबर को क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना, तो एक Geometric Mean आसानी से निकल जाता है। अब हम बात करते हैं कि अगर कोई दो नंबर है, दोनों पॉजिटिव है, तो उसके बीच में हम चाहें तो इन Geometric Mean को लिख सकते हैं। तो कैसे लिखेंगे, आइए इसको कंसंट्रेट होकर देखते हैं। इसके लिए जो फॉर्मूला है उस पर भी हम बात करते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि अगर कोई दो पॉजिटिव नंबर है तो उसके बीच में number of geometric means n लिखा जा सकता है, एन का वैल्यू कुछ भी हो सकता है। तो आइए इसको कंसंट्रेट होकर देखते हैं। टॉपिक है हमारा n geometric, n geometric means between a and b, यानी ए और बी कोई दो नंबर है, इन दोनों नंबर के बीच में हमको नंबर ऑफ Geometric Means कितना बताना है, तो एन बताना है। तो कंसंट्रेट होकर के देखिएगा, जैसे मान लेते हैं कि आपका नंबर थ्री और फोर हो गया, तो इसके बीच में हम चाहें तो पाँच Geometric Mean, दस Geometric Mean, बीस Geometric Mean, मतलब जितना भी Geometric Mean चाहें आप बता सकते हैं, इसमें कहीं से कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। तो यहाँ हम टॉपिक बात करने वाले एक बार फिर से इसको लिखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा हाईलाइट ही नहीं हो पाया। टॉपिक है हमारा n geometric means between A and B। A और बी के बीच में हमको कितना Geometric Mean बताना, तो एन। तो सबसे पहले यहाँ से हम सपोज करते हैं कि suppose G one, G two, G three and so on G N are n geometric means between A and B, यानी ऐसा मान करके चलते हैं कि G one, G two, G three and so on G N जो है टोटल कितना Geometric Mean है, तो एन Geometric Mean है, किसके बीच में, तो ए और बी के बीच में। तो अब हम इसको क्या लिख सकते हैं कि A comma G one comma G two comma G three and so on G N comma B are in G P, यानी जो आपका सीक्वेंस दिख रहा अभी किस में हो जाएगा, तो जीपी में हो जाएगा। देख रहे हैं ना, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ G one, G two, G three and so on G N, ये सब आपका Geometric Mean है, तो जाहिर सी बात है कि जीपी में होगा। अभी किसके बीच में है, तो ए और बी के बीच में, तो ए को पहले डाल दिए, बी को बीच में लास्ट में डाल दिए। तो अब होगा क्या, यहाँ से यहाँ तक जितना भी हमारा सीक्वेंस जो बन रहा है ना, कन्फर्म है कि किस में हो जाएगा, जीपी में हो जाएगा। अब जब जीपी में हो जाएगा तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि इसका जो फर्स्ट टर्म होगा, फर्स्ट टर्म ये आपका क्या हो जाएगा, तो ए हो जाएगा। फिर इसका जो लास्ट टर्म आपका दिख रहा है, लास्ट टर्म ये आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। फिर यहाँ से अगर हम लिखते हैं नंबर ऑफ टर्म्स, क्या लिखते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स, यानी इस जीपी में कितना टर्म है। तो आप ध्यान से देखिएगा G one, G two, G three and so on G N, तो जी वन से लेकर के जी एन तक total number of term N हो रहा है। एक टर्म इधर स्टार्टिंग में है, एक टर्म लास्ट में, यानी टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हमारा कितना हो जाएगा, तो एन प्लस टू हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए कि आपका जो जीपी होता है इसमें अगर हमको एन एथ टर्म बताना तो इसका फॉर्मूला होता है ए इंटू are का पावर एन माइनस वन होता है, ठीक है। यानी जीपी में अगर हमको एन टर्म बताना है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए इंटू are का power n minus one. A का मतलब फर्स्ट टर्म हो गया, आर का मतलब कॉमन रेशियो हो गया, एन का मतलब आपका नंबर ऑफ टर्म्स हो गया। तो आइए इसी फॉर्मूला का यूज करके हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं, आप थोड़ा कंसंट्रेट होकर के देखते रहिएगा। तो देखिएगा इसमें ध्यान से कि एन एथ टर्म का मतलब लास्ट टर्म में हम लोग बोलते हैं, तो इसमें जो आपका जो बन रहा है जीपी, इसका लास्ट टर्म कौन है, तो बी है। तो यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, ए एन के जगह पे बी लिखेंगे। एकदम ध्यान से देखना, ए, ए का मतलब फर्स्ट टर्म, तो यहाँ फर्स्ट टर्म भी क्या है, ए ही है। फिर उसके बाद आर, तो आर का मतलब कॉमन रेशियो, तो हम सपोज कर लेते हैं कि इस जीपी का जो कॉमन रेशियो है ये क्या है, आर है। यानी यहाँ पे लिखते हैं सपोज इस जीपी का जो कॉमन रेशियो है ये आपका किसका इक्वल है, आर, तो इसके जगह आर हो गया। फिर पावर में एन माइनस वन है, तो एन का मतलब नंबर ऑफ टर्म्स हो गया माइनस वन, तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितना दिख रहा है, तो एन प्लस टू दिख रहा है, N plus N plus two, इसमें से माइनस वन कर लेंगे। तो आगे बढ़ाएंगे ना तो बी इक्वल टू हो जाएगा ए इंटू are का पावर घटेगा ना इसमें से, तो एन और टू में से वन घट जाएगा तो क्या हो जाएगा वन। अब इसमें से हमको आर चाहिए, तो यहाँ से लिख सकते हैं आर का power n plus one, R का power n plus one equal to B by A. अब आगे बढ़ेंगे ना तो आर चाहिए हमको, तो लिखेंगे बी बाई ए, आर का पावर एन प्लस वन है उधर जाएगा तो इसका power one by N plus one हो जाएगा, यही हमारा आर का वैल्यू हो जाएगा। अब इसमें हमको करना क्या है कि इसमें हमको एन Geometric Mean बताना था, तो सबसे पहला Geometric Mean जी वन है, दूसरा जी टू है, तीसरा G three and so on G N है। तो इसमें ध्यान से देखिएगा कि सबसे पहला Geometric Mean कौन है, जी वन है, तो लिखेंगे नाउ जी वन का वैल्यू हमको बताना है, जी वन।
अब इस जीपी को ध्यान से देखिएगा तो जी वन जो है दूसरे टर्म का काम कर रहा है, जैसे फर्स्ट टर्म, ये आपका कौन सा होगा, सेकेंड टर्म। तो यहाँ से जब हम जीपी का बात करते हैं तो इसमें एन टर्म के लिए फॉर्मूला है A N equal to A into R का पावर एन माइनस वन। तो मान लेते हैं इसी फॉर्मूला के तहत अगर हमको फर्स्ट टर्म बताना है तो ए इंटू आर का पावर वन माइनस वन, तो वन माइनस वन जीरो यानी सीधे ए हो जाता है। सेकेंड टर्म बताना यानी ए टू बताना तो ए इंटू आर का पावर टू माइनस वन यानी ए आर हो जाता है। थर्ड टर्म बताना तो ए इंटू आर का पावर थ्री माइनस वन यानी ए आर स्क्वायर हो जाता है, यानी यहाँ पे तीसरा टर्म है तो आर का पावर टू है। अगर मान लेते तो चौथा टर्म होगा तो आर का पावर क्या हो जाएगा थ्री, यानी आर का पावर एक कम कर देना। तो ये हमारा कौन सा टर्म है इस जीपी का, तो दूसरा टर्म है। तो दूसरा टर्म होने का मतलब हो जाएगा ए आर। देखिए यहाँ पे दूसरा टर्म होने का मतलब क्या लिखेंगे, ए आर। अब यहाँ से हो जाएगा ए और आर का वैल्यू हमको पता है कितना, तो बी बाई ए का power one by N plus one. तो इसका यूज करके हम जी वन का वैल्यू बता सकते हैं। फिर हमको जी टू बताना है, तो जी टू का बात करेंगे तो इस जीपी का तीसरा टर्म आपका जी टू है। तो तीसरा टर्म का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए आर स्क्वायर हो जाएगा, ए आर स्क्वायर। तो ए आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो बी बाई ए और पावर आपका आप आर का वैल्यू बी बाई ए का power one by N plus one है, इसका स्क्वायर कर देना है। इसका क्या कर देना है, स्क्वायर, यानी इसको लिखा जा सकता है A into B by A का पावर टू से मल्टीप्लाई होगा तो two by N plus one हो जाएगा। वैसे ही मान लेते हैं कि हमको जी थ्री लिखना है तो हो जाएगा ए आर का पावर कितना थ्री हो जाएगा, यानी इसको लिखा जा सकता है इस पैटर्न पर direct A into B by A का power three by N plus one, ऐसे हम लोग लिखते जाएंगे एंड सो ऑन। मान लेते हैं यहाँ से हमको जी एन लिखना है, क्या लिखना है, जी एन। तो यहाँ से देखिएगा एक पैटर्न बन चुका है कि अगर जी वन का बात कर रहे हैं तो A into B by A का power one by N plus one, G two लिख रहे हैं तो जैसे देखिए A into B by A है और यहाँ two by N plus one हो जा रहा है, जी थ्री लिख रहे हैं तो three by N plus one हो जा रहा है, बाकी एज इट इज रह रहा है। तो वैसे ही जब हम जी एन लिखेंगे ना तो A into B by A का power N by N plus one हो जाएगा। तो इन सब फार्मूला का यूज करके हम लोग जो है Geometric Mean को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ए और बी कोई दो Positive Numbers है तो उसके बीच में हम एन Geometric Mean को बता सकते हैं कैसे, तो इन सारे फार्मूला का यूज करके। मान लेते हैं आपको क्वेश्चन दे देता है कि थ्री और फोर के बीच में जो है पांच Geometric Mean बता दीजिए। तो पांच Geometric Mean का मतलब G one, G two, G three, G four, G five का वैल्यू बताना है। तो मान लेते हैं जी वन ही बताना है, तो फॉर्मूला है ना A into B by A का power one by N plus one, तो एन का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा, पांच Geometric Mean बताना था, यानी एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। बाकी आपका ए का वैल्यू थ्री हो जाएगा, बी का वैल्यू फोर हो जाएगा, इसमें पुट कीजिए निकल जाएगा। फिर ऐसे दूसरा चाहिए तो यहाँ आएंगे वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ निकल जाएगा। तो इस तरीके से आसानी से हम लोग Geometric Mean को फाइंड आउट कर सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, थैंक यू।